Tesla के सीईओ Elon Musk है। वह एक मशहूर शख्सियत है। वह दुनिया के सबसे अमीर आदमी हैं। वह बेवजह Tweet करते रहते हैं। Elon Musk ने Tweet किया था कि लोग खुद को व्यक्त करते हैं और अपनी राय पोस्ट करते हैं, लेकिन Twitter उन्हें ब्लॉक कर देता है या उनके अकाउंट को निष्क्रिय कर देता है। यह Twitter की ओर से गलत था। उन्होंने कहा था कि वह Twitter को खरीद लेंगे। सभी ने सोचा कि वह सिर्फ यूं ही बोल रहे थे, लेकिन उन्होंने वास्तव में हाल ही में Twitter को खरीद लिया। हाल ही में Elon Musk ने Tweet किया कि उनकी जल्द ही मौत हो सकती है। चौंका देने वाला। उदाहरण के लिए, यदि आप किसी व्यक्ति से मिलते हैं और अचानक वह व्यक्ति आत्महत्या कर लेता है, या यदि आप अभी किसी व्यक्ति से मिले हैं और अगले ही पल उसकी घातक दुर्घटना हो जाती है। इसी तरह मस्क ने Tweet किया कि उनकी रहस्यमय परिस्थितियों में मौत हो सकती है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि मस्क ने एक स्क्रीनशॉट शेयर किया था एक रूसी अधिकारी के साथ उनके कथित संचार के बारे में। अधिकारी ने दावा किया था कि मस्क यूक्रेनी बलों को सैन्य संचार उपकरणों की आपूर्ति करने में शामिल है। अगर उनकी वजह से यूक्रेन आगे बढ़ता है और रूस को नुकसान होता है तो मस्क जिम्मेदार होंगे। शायद इसलिए उन्होंने कहा कि उनकी जल्द ही मौत हो सकती है। कुछ ने कहा कि मस्क इतनी जल्दी नहीं मर सकते क्योंकि उन्हें अभी भी दुनिया में बहुत सारा काम करना है। जैसे कि उन्होंने कहा था कि मैकडॉनल्ड्स को खरीदेंगे क्योंकि उनकी आइसक्रीम मशीन काम नहीं करती है, या कोको कोला खरीदने का काम। यदि वे मर जाते हैं तो यह काम लंबित रह जाएगा। मस्क इतनी जल्दी नहीं मर सकते। कुछ अन्य लोगों ने कमेंट्स किए कि शायद उनका समय समाप्त हो गया है और क्योंकि वह दूसरे ग्रह से आए हैं, उन्हें अपने ग्रह पर वापस जाने के लिए कहा गया होगा। कुछ ने कमेंट किए कि यह उसकी विशाल निवल संपत्ति पर भारी कर है जो उन्हें परेशान कर रहा है। वहीं कुछ ने पूछा कि क्या मस्क का दिमाग खराब हो गया है और क्या वह नशे में है।